हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल झारखंड एजुकेशन में। फ्रेंड्स, नागपुरी भाषा का यह तीसरा वीडियो है। इससे पहले आप लोगों को दो वीडियो जो कि प्रोवाइड किया गया है, जो बनकेवरा भाग 1 में जो संकलित पद भाग है उसमें गणेश वंदना और एक मनमोहनी, उस वीडियो को जो कि प्रोवाइड किया गया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उस वीडियो को एक बार जरूर से देख लीजिएगा। वहाँ पर जो है कि hindi अनुवाद के साथ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को बताया गया है बहुत ही बेहतरीन तरीके से। जब आप उसको एक बार देख लीजिएगा तो आप जो है कि एग्जाम में प्रश्न कर कर अच्छे से आएंगे। और यहाँ भी जो आज मैं आप लोग को जो पद भाग का जो तीसरा कविता मैं लेकर आया हूँ, राम रघुवरे, यह जो है कि बनकेवरा भाग 1 में संकलित यह एक कविता है राम रघुवरे, जिसके कवि हैं पौराणिक गौरीनंदन शर्मा। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इस वीडियो के माध्यम से इस कविता को सबसे पहले हम पढ़ेंगे, उसके बाद हम एक एक करके जो है कि हिंद भावार्थ के साथ यानी कि जो है कि देखेंगे। यानी जो स्टार्टिंग में हम पढ़ेंगे डायरेक्टली जो कविता जो दिया गया उसको डायरेक्टली रीड करेंगे, उसके बाद आगे भावार्थ के साथ हम पढ़ेंगे, साथ ही साथ शब्दार्थ देखेंगे और लास्ट में जो है कि इसका जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा इसे जो बन सकता है उन प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप वीडियो को केयरफुली आप अच्छे से देख लेते हैं तो उम्मीद करते हैं कि आप जो है कि एग्जाम में एक भी प्रश्न को छोड़ेंगे नहीं और इसी तरह की वीडियोज भी आप लोग को आगे मिलती रहेगी। तो आप नागपुरी भाषा की तैयारी के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि आगे का जो भी वीडियो जाए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए समय फ्रेंड्स, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो में आगे की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो कविता है राम रघुवरे, ये कविता का नाम है और इसे कवि जो है कि पौराणिक गौरीनंदन शर्मा। फ्रेंड्स, आप लोग को जो कि कविता और कवि का नाम जो कि याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोग को बताया था कि यहाँ से प्रश्न आप लोग को देखने को अवश्य मिलेगा, जो कवि हैं और कविता हैं। यहाँ पे कवि सभी जो बनकेवरा भाग 1 में जितने भी कवि हैं और जो कविता हैं या फिर जो कहानी है या लेखक है, उनका मैं एक वीडियो अलग से प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। यदि आप कहेंगे तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आप लोग को आप लोग के लिए जो अलग से वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे चलिए हम सबसे पहले ये जो लाइन बाय लाइन है मैं इसको पढ़कर सुनाता हूँ, उसके बाद आगे मैं इसका भावार्थ के साथ जो है कि यानी कि जो देख रहे हैं प्रत्येक पद भाग को जो है कि भावार्थ के साथ आगे देखेंगे। अभी डायरेक्टली मैं यहाँ पर आप लोग को पढ़कर सुनाता हूँ। तो यहाँ पे देखिएगा क्या फ्रेंड्स कि सुंदर मधुमास नवमी सुदी प्रियमास दोपहरे अनुकूल पुनीत अवसरे गे साइजन। पुनीत यानी कि पवित्र, ठीक है। यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि सुंदर मधुमास नवमी सुदी प्रियमास दोपहरे अनुकूल पुनीत अवसरे गे साइजन प्रगटे श्री राम रघुवरे। यह पहला पद भाग है। अगला पद भाग देखते हैं। वन में फूल फुलाए गिरिमणि दमकाए बहत शीतल मंद सुगंध समीरे गे साइजन प्रगटे श्री राम रघुवरे। ये दूसरा पद भाग है। तीसरा पद भाग देखते हैं क्या है। सूर फुलवारी साय नभ दुदम भी बजाए देव नागमुनि देव नागमुनि गण विनय जे करे गे साईजन प्रगटे श्री राम रघुवरे। और यह जो लास्ट यहाँ पे देख रहे हैं पद भाग है, गंधर्व गुण गाय, गंधर्व गुण गाय मगन छाती समाय, और गौरी हरख भरी, गौरी हरख भरी सब चराचरे गे साईजन प्रगट श्री राम रघुवरे। यहाँ पे ये जो चार पद भाग दिया गया था, इन चारों को मैंने यहाँ पे आप लोगों को पढ़कर बताया। अब मैं आगे जो है कि इसका पूरा जो भावार्थ के साथ मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। उससे पहले कुछ शब्दार्थ को आप देख लीजिएगा। जो विदर्भ है, विदर्भ का मतलब एक प्रकार का यहाँ पे देखा जाए तो ठाव का नाम, जो जगह है, एक जगह जो होता है उसका नाम जो है कि यहाँ पर विदर्भ को जो है कि सूचित करता है। विदर्भ के बारे में यदि देखा जाए तो ठाव कर नाम हुआ। पुनीत यानी कि पवित्र होता है, और गिरी यानी कि पहाड़, शीतल मीन्स होता है ठंड, और नभ यानी कि आकाश, और दुदम्बी यानी कि बाजा। इस पॉइंट को आप यहाँ जो शब्दार्थ देख रहे हैं इसे याद रखिएगा, जो आगे है यहाँ पर यूज भी होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जो है कि इसके भावार्थ के साथ देखते हैं, hindi अनुवाद के साथ जो है कि हम देखेंगे। तो पहला जो मैंने पद भाग पढ़ा था, सुंदर मधुमास नवमी सुदी प्रिय मास दोपहरे अनुकूल पुनीत अवसरे गे साईजन प्रगटे श्री राम रघुवरे। यह जो आप पद भाग देख रहे हैं, पहला पद भाग, इस पद भाग के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है। कवि के अनुसार श्री राम का जन्म चैत माह के उजला, उजला समय के नवमी तिथि के दोपहर को हुई थी। उजला समय यानी कि जो रात में जो अंधेरिया और जो उजला जो होता है ना, उजला और अंधेरिया जो समझते हैं कहते हैं, तो वहाँ पे कवि के अनुसार जो है कि ऐसा कहा जाता है कि राम का जन्म जो है कि चैत मास का जो उजला समय था उस समय नवमी तिथि के दिन दोपहर को हुई थी। ठीक है, कब हुआ था? तो नवमी तिथि के दिन हुआ था। कौन से माह में? तो चैत माह में, आप ध्यान रखिएगा। इस पुनीत अर्थात खुशी के अवसर पर भगवान श्री विष्णु के रूप में भगवान श्री राम प्रकट हुए, अर्थात उनका जन्म हुआ। इसके साथ ही यह एक सुखद अवसर था। यानी जब श्री राम प्रकट होते हैं, भगवान विष्णु के रूप में जो है कि श्री राम प्रकट होते हैं, यह जो है कि इनका जन्म जब होता है तो यह बेहद ही सुखद अवसर होता है। यानी यहाँ पे जो पहला भावार्थ था उसका यहाँ पे शब्दार्थ इस प्रकार से मतलब भावार्थ निकलता है जो पहले जो गद भाग था। यहाँ पे दूसरे गद भाग की ओर चलते हैं। तो वन में फूल फुलाए गिरिमणि दमकाए बहत शीतल मंद सुगंध समीरे गे साईजन प्रगटे श्री राम रघुवरे। यहाँ पे इस जो पद भाग है, इस पद भाग के माध्यम से कवि कहते हैं कि वन में अनेक प्रकार के फूल खिले हुए हैं एवं कुछ गिरने के बाद भी सुगंध बिखेर रही है, जो ठंडी ठंडी हवा के साथ मिलकर पूरे संसार को सुगंधित कर रहे हैं। भगवान श्री राम के प्रकट होने पर पहाड़ भी मणि की तरह चमक रहे हैं। यानी जब भगवान श्री राम का जन्म होता है, जब भगवान श्री राम जो है कि प्रकट होते हैं यानी कि जन्म लेते हैं, तो उस समय जो है कि पहाड़ भी जो है मणि की तरह चमकते चमकती है, यानी कि मणि की तरह जो है चमक रहे हैं। फूल जो है कि खिल रहे हैं, ठीक है ना। और जो फूल खिल रहे हैं गिरने के बाद जो है कि वो अभी सुगंधित दे रहे हैं, यानी कि सुगंध जो है कि बिखेर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरा जो पद भाग था उसका यह भावार्थ है। फ्रेंड्स, यदि आप अच्छे से hindi भावार्थ को भी समझ लेते हैं तो जब आप प्रश्न करेंगे तो आप जो है कि आसानी पूर्वक जो है कि प्रश्नों को कर सकते हैं। आप एग्जाम में बैठे हो या अभी घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप जो है कि अच्छे से प्रश्न को कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को जो है कि आप लास्ट तक देखिए, बहुत मतलब यहाँ पे जितना भी जो अनुवाद है सभी का जो है कि यहाँ पर करवाया जाएगा। और आने वाले समय में आप लोगों को सभी वीडियो का जो है कि आप लोगों को hindi अनुवाद के साथ जो है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को करवाया जाएगा। तो आप चैनल के साथ जरूर से बने रहिएगा और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पे बहुत सारे अपडेट्स जो है कि दिया जाता है। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को मिल जाएगा। यहाँ पे जो तीसरा पद भाग है देखिएगा फ्रेंड्स, सुर फुलवारी साय, सुर फुलवारी साय नव दुदम्बी बजाय, ठीक है। फुल सुर सुर फुलवारी साय नव दुदम्बी बजाय, देवनाग मुनि गण विनय जे करे, देवनाग मुनि जन विनय जे करे, गे साईजन प्रगटे श्री राम रघुवरे, प्रगटे श्री राम रघुवरे। अर्थात यहाँ पे इस पद भाग के माध्यम से कवि कहते हैं कि फुलवारी अर्थात बगीचा में जो सुर छोड़ रही आकाश, दुधम्बी अर्थात बाजा बज रही है, ठीक है ना। यानी जब फुलवारी में जो होता है कि सुर छोड़ रहे हैं, फूल जो है कि बगीचा में सुर छोड़ रहे हैं और आकाश जो है कि आकाश में बाजा बज रहे हैं, जिसकी आवाज़ से पूरा देवलोक जो है खुशी से झूम उठा है जब प्रभु श्री राम इस संसार में प्रकट हुए हैं। यानी जब प्रभु श्री राम जो है कि संसार में प्रकट होते हैं तो उस समय क्या होता है कि जो बगीचा होता है वहाँ पर जो कि सुर छोड़ रहे हैं और जो आकाश होते हैं वहाँ पे जो है कि दुदम्बी बज रहा है, यानी कि बाजा बज रहा है, जिससे क्या होता है जो देवलोक है वह खुशी से झूम उठता है। यहाँ पे किसके प्रकट होने पर? श्री राम के, जो प्रभु श्री राम हैं उनके प्रकट होने पर। और यहाँ पे देख रहे हैं यह चौथा और लास्ट पद भाग है। गंधर्व गुण गाय मगन छति समाय, गौरी हरक भरी सब चराचरे गे साईजन, प्रगटे श्री राम रघुवरे। यानी कहने का मतलब हुआ कि जब प्रभु श्री राम प्रकट हुए तो खुशी से इंद्रलोक में गंधर्व, गंधर्व यानी कि एक प्रकार का ठाव यानी कि जगह था, जो कि मैंने ऊपर में शब्दार्थ के माध्यम से आप लोगों को बताया, जहाँ पे गीत का गायन जो है किया जाता है। यानी कि जब प्रभु श्री राम प्रकट हुए तो खुशी से इंद्रलोक में गंधर्व के द्वारा गीत का गायन किया जाता है। और साथ ही प्रभु राम ने स्वयंवर में सबको पीछे छोड़ते हुए शिव जी के धनुष को तोड़े और स्वयंवर में सीता माता को प्राप्त किए। आप सुने भी होंगे, आप रामायण देखे भी होंगे फ्रेंड्स, तो वहाँ पे राम जी का जो वहाँ पे स्वयंवर जो होता है, वहाँ पे उस समय सीता जी के साथ जो स्वयंवर होता है उसके बारे में आप भली भांति परिचित होंगे। यानी यहाँ पे जो इस पंक्ति का जो भावार्थ निकला कि जब प्रभु श्री राम प्रकट होते हैं तो उस समय क्या होता है कि इंद्रलोक में गंधर्व के द्वारा जो है कि गीत का गायन किया जाता है। और साथ ही साथ जो प्रभु श्री राम हैं यह जो है कि स्वयंवर में सबको पीछे छोड़ते हुए जो है धनुष को तोड़ते हैं, जो शिव जी का जो धनुष था उसे तोड़ते हैं और स्वयंवर में जो है सीता माता को प्राप्त करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो इसका जो भावार्थ निकलता था, चार पद भाग थे, चारों को मैंने यहाँ पे hindi अनुवाद के साथ बताया और ये जो शब्दार्थ देख रहे हैं इसके बारे में ऊपर आप लोगों को बताया जा चुका था। यहाँ पे एक नभ है, नभ यानी कि आकाश होता है, ठीक है, एक यहाँ पे याद रखिएगा नभ जिसका मतलब होता है आकाश, और शीतल मीन्स होता है ठंडा, ठीक है ना, शीतल मीन्स क्या होगा, ठंडा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है इसको हम यहाँ पर देखने वाले हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि यदि आप नागपुरी भाषा के कंप्लीट नोट्स चाहते हैं तो आप जो है कि ये नंबर देख रहे हैं सेवन टू सिक्स वन, ठीक है, seven two six one eight four zero eight two nine, इस नंबर पर जो है कि आप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप जो है कि आप लोगों को जो है कि वहाँ पर कंप्लीट नोट्स जो है कि आप लोग को प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। बहुत ही कम फी जो है कि इसके लिए रखा गया है, आप जो है कि मैसेज कर कर जो है आप ले सकते हैं। नंबर एक बार नोट कर लीजिएगा, seven two six one eight four zero eight two nine, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की यहाँ पे चलते हैं। अगले यहाँ पे देखते हैं क्या है कि राम रघुवरे संबंधित जो भी प्रश्न उत्तर है हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, प्रभु श्री राम कर जन्म को ति, कौन तिथि, कौन तिथि के हेलक होलक रहे, यानी जो प्रभु श्री राम है उनका जो जन्म है कौन तिथि के जो था कि हुआ था। तो यहाँ पे जब आप कविता जो है कि अच्छे से सुने होंगे, ठीक है, मेरे द्वारा जब बताया जा रहा था तो जब आप उस समय सुन रहे होंगे तो आप इसका जवाब जो है कि अच्छे से दे सकते हैं। तो यहाँ पे इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही हो जाएगा, यानी कि जो प्रभु श्री राम का जो जन्म है वह नवमी तिथि को हुआ था, चैत माह में नवमी तिथि को हुआ था। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, प्रभु श्री राम कर जन्म कौन बेरा होलक रहे, यानी जो प्रभु श्री राम है उनका जन्म जो है कि कौन बेरा यानी कि किस समय जो था कि हुआ था, यानी कि रात में कि रात में, बिहान में, या फिर भिनसरिया यानी जो भोर होता है भिनसरिया में, या दोपहर में। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी दोपहर में। अगला प्रश्न है, मधुमास माने का हुएला। तो मधुमास जो ऊपर पंक्ति जो फर्स्ट जो पद भाग आप देख रहे थे वहाँ पे मधुमास शब्द का प्रयोग हुआ था। तो मधुमास के बारे में पूछ रहा है कि इसका अर्थ जो है कि क्या होता है। तो मधुमास का जो अर्थ होता है वह फागुन, सॉरी यहाँ पे जो क्या बोलते हैं कि मधुमास का जो होता है चैत माह इसका ए, मतलब होता है, ठीक है, चैत माह, ठीक है। मधुमास के मतलब पूछ रहा है फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चैत माह, ठीक है, चैत मास। अगला प्रश्न है कि पुनीत कर अर्थ का हुएला, यानी पुनीत जो होता है इसका मतलब इसका अर्थ पूछ रहा है। तो पुनीत का अर्थ होता है पवित्र, और गिरी का अर्थ होता है पहाड़, ठीक है, दुदुम्बी यानी कि बाजा, और ये आकाश देख रहे हैं नभ यानी कि आकाश। तो यहाँ पे इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है पवित्र, इसका सही जवाब होगा। अगला है, मणि कहाँ दमकत रहे, यानी जो मणि होता है, मणि जो है कि कहाँ दमक रहा था, यानी कि कहाँ पे जो है कि मणि चमक रहा था, इसके बारे में पूछ रहा है। तो आप लोग को ऊपर पद भाग में बताया गया फ्रेंड्स कि जब श्री राम का जन्म होता है उस समय जो है कि पहाड़ पर जो है कि मणि, पहाड़ जो है कि मणि की तरह जो है कि वह दमक रहा था, यानी कि चमक रहा था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गिरी में, यानी कि पहाड़ में जो था वह मणि चमक रहा था। ऑप्शन डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला है कि केकर जन्म से वन में फूल फुलाए लागलक, यानी किसका जन्म से जो है कि वन में जो फूल होते हैं वह जो है कि फुलाने लगते हैं, तो प्रभु श्री राम के जन्म से, यानी इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी। अगला है कि आकाश में का बाजत रहे, आकाश में जो कि का बज रहा था तो दुदुम्बी बज रहा था, यानी कि जो बाजा है वह बज रहा था दुदुम्बी। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही इसका हो जाएगा। अगला है कि नागमुनि मन काले रिझे, रिझे यानी कि जो खुशी से झूम उठना होला, यानी कि रागमुनि मन काले रिझे होला, यानी कि जो रागमुनि थे वह किस लिए जो है कि खुशी से झूम उठते हैं, यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो प्रभु राम कर जन्म, जन्म से जो है जो नागमुनि हैं वह खुशी से झूम उठते हैं, यानी इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रभु राम कर जन्म से, प्रभु राम के जन्म से जो है नागमुनि जो हैं वह खुशी से झूम उठते हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न है, राम रघुवरे कविता में कौन काव्य परंपरा कर विशेषता दिखेला? यानी जो रघु राम रघुवरे जो कविता है इसमें किस प्रकार का जो काव्य परंपरा जो है कि इसमें काव्य परंपरा का जो विशेषता है वह दिखता है। तो यहाँ पे यह जो कविता है इसमें सगुन जो विशेषता है, यह जो इसकी जो परंपरा है वह इसमें दिखता है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सगुन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, फुलवारी माने का होवेला? तो फुलवारी माने होता है बगीचा। ठीक है, फुलवारी का मतलब क्या होता है? तो बगीचा होता है। यहाँ पे जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही होगा। चलिए यहाँ पे दो क्वेश्चन और है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन सॉरी जो सेकेंड लास्ट यहाँ पे देखिएगा, राम रघुवरे कविता कर कवि कौन है कहे? जो राम रघुवरे कविता है इसके कवि जो हैं कि कौन है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो राम रघुवरे जो कविता है फ्रेंड्स यहाँ पे देखिएगा, इसके जो कवि हैं वह गौरीनंदन शर्मा हैं। गौरीनंदन शर्मा जिनके द्वारा जो राम रघुवरे कविता है यह लिखा गया है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और यह है आज का लास्ट प्रश्न, प्रभु राम कर जन्म से कौन उकर गुण गावेला? यानी कि प्रभु राम कर जन्म से जो है कि कौन उकर जो गुण है वह गावेला। ठीक है, प्रश्न क्या है, प्रभु राम कर जन्म से कौन उकर गुण गावेला? जब प्रभु राम का जब जन्म होता है तो उनका गुण जो है कि कौन गाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन देख रहे हैं इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गंधर्व। इनका जन्म होने के बाद जो है कि लोग गंधर्व में जो है कि गाना गाते हैं, ठीक है ना, बाजा बजाते हैं। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से इस चैप्टर के यानी जो राम रघुवर जो कविता था इससे बारह प्रश्नों को करवाया गया। इसके अलावा और भी यदि प्रश्न आप लोग को इस कविता से पूछा जाएगा तो यदि आप लोगों ने कविता को, पोएम को अच्छी तरह से सुना होगा तो आप जो है कि आसानी पूर्वक जो है कि प्रश्नों को कर सकते हैं। ठीक है, तो hindi अनुवाद के साथ आप लोग को इसीलिए बताया जाता है फ्रेंड्स कि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि नागपुरी में अच्छी तरह से नहीं समझ सकते हैं, इसीलिए hindi अनुवाद के साथ आप लोग को यहाँ पर बताया जाता है। तो आप जो है कि चैनल के साथ बने रहिएगा, इसी तरह के आगे आप लोगों को वीडियो जो है कि मिलती रहेगी। ये रहा आपका जो बारह क्वेश्चन थे, सभी का आंसर यहाँ पर दिया गया है। फ्रेंड्स आप लोग को बता दें कि यदि आप नागपुरी भाषा का कंप्लीट नोट्स लेना चाहते हैं तो आप जो है कि हमारे जो दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोग को दिया गया है। फ्रेंड्स आप लोग को बता दें कि जब आप पेड ग्रुप से जुड़ेंगे, जब आप मैसेज करेंगे तो उस नोट में जो है कि आप लोगों को क्या दिया जाएगा, तो जो बनकेवरा भाग एक जो है उसमें पद भाग में जितना भी संकलित कविता है उन सभी कविताओं का hindi अनुवाद के साथ जो है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को दिया जाएगा। ठीक है, और साथ ही साथ जो JSSC CGL में जो टॉपिक है जैसे कि नागपुरी व्याकरण हो गया, लोक कथा हो गया, लोकगीत हो गया, लोक साहित्य हो गया, इन सभी का जो है कि यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आप लोगों को नोट्स में दिया जाएगा, जो कि इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन रहेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न उन्हीं को दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आप पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, आप नागपुरी का कंप्लीट नोट्स लेना चाहते हैं, तो आप दिए हुए नंबर पर जो है कि आप जो है कि मैसेज कर कर और भी जानकारी ले सकते हैं, जुड़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर जो है कि दिया गया है, ठीक है, या फिर मैं आप लोगों को स्क्रीन पे लिख देता हूँ सेवन टू सिक्स वन, ठीक है, eight four zero eight two nine, इसे आप नोट कर लीजिएगा और जो है कि आप व्हाट्सएप कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।